Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों कम्युनिटी टैब वाली इस वीडियो के साथ आ गए हम एक और बार फिर, और एक और नई सी कम्युनिटी टैब में पोस्ट आप लोगों के लिए रख दी गई है। तो जाओ भाई कम्युनिटी टैब में और वहाँ पर जाके वोट दे दो अपना, है ना, ताकि हम अच्छा सा वीडियो जो है सबके साथ एक्सप्लेन कर पाए। तो इस वीडियो को ख़त्म होने के बाद कम्युनिटी टैब ज़रूर विजिट करें। दोस्तों पिछला सवाल हमने पूछा था कि मतलब कम्युनिटी टैब में हमने पूछा था कि भाई आप लोगों को अपना जो फ़ोन है किस तरह से प्रोटेक्ट करना है, है ना, फिजिकली किस तरह से प्रोटेक्ट करना है। तो यहाँ पर हमने कुछ ऑप्शंस दिए थे, विदाउट स्क्रीन गार्ड, है ना, यहाँ पर फिर उसके बाद ओनली स्क्रीन गार्ड, उसके बाद ओनली बैक कवर, है ना, और उसके बाद जो है बैक कवर और स्क्रीन गार्ड। मतलब कुछ ऑप्शंस हमने यहाँ पर आप लोगों के लिए दिए थे। लगभग 359 लोगों ने जहाँ मतलब यहाँ पर वोट दिया अब तक, मतलब 360 लगभग लोगों ने वोट दिए है, है ना। तो अब 4% लोग ये कहते हैं कि only screen guard, only screen guard वो अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं। 83% लोग ये कहते हैं कि मतलब बैक कवर भी यूज़ करते हैं और स्क्रीन गार्ड भी यूज़ करते हैं। उसके बाद 10% लोग सिर्फ बैक कवर यूज़ करते हैं और 4% लोग जो है ना ही स्क्रीन गार्ड यूज़ करते हैं और ना ही बैक कवर। तो मतलब भैया 4% लोग जो कुछ भी यूज़ नहीं करते, सबसे पहले तो उनसे आ, हम लोग बात करेंगे, मतलब आप किस तरह के मतलब डिवाइसेस यूज़ करते हो यार, मतलब ना ही बैक कवर ना ही जो है स्क्रीन गार्ड, है ना, क्यों मतलब इस तरह से क्यों, है ना। मतलब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना जिन लोगों ने 4% की वोट सिलेक्ट की है, है ना। तो सबसे पहले यहाँ पर ये क्लियर करें कि इस वीडियो को बनाने का या इस पोस्ट को रखने का मोटिव क्या था। तो इस वीडियो को बनाने का या इस आ, मतलब आ, कमेंट को या इस पोस्ट को यहाँ पर रखने का सबसे पहला मोटिव तो ये था कि मतलब यार आप लोग जो स्क्रीन गार्ड लगाते हो, आप लोग जो बैक कवर सिलेक्ट करते हो, तो यहाँ पर क्या होता है, कई कई बार लोग ऐसी कंप्लेंट करते हैं कि मतलब मैंने मेरे पास ऐसे सवाल आए कि हम जो है बैक कैमरे से फ़ोटो निकाल रहे हैं लेकिन ब्लैक स्क्रीन आ रही है, क्या करें, इसके लिए क्या करें, है ना। अब ये टोटली blind जी है हमारे, ये आ, किसी को इमेज निकाल के शेयर कर रहे हैं, ये एक स्टोरी हम आपको बता रहे हैं, नाम यहाँ पर हम रिवील करेंगे। तो ये आ, किसी ऑब्जेक्ट की इमेज निकाल के, अब ये तो टोटली blind है लेकिन इनको किसी ऑब्जेक्ट की फ़ोटो निकाल के शेयर करनी है। तो भाई साहब फ़ोटो निकाल रहे हैं और मतलब किसी को शेयर कर रहे हैं, लेकिन सामने वाला जो देखने वाला है वो बोल रहा है नहीं ब्लैक स्क्रीन आ रही है, ब्लैक स्क्रीन आ रही है, क्या करें।
तो अब सामने वाले ने हमें सवाल पूछ लिया कि भाई ये ब्लैक स्क्रीन आ रही है, हम क्या करें, हमारे जो, जो फ़ोन में हम फ़ोटो निकाल के किसी को शेयर करें तो ब्लैक ही स्क्रीन आ रही है। तो मतलब हम ये सोचने लगे कि ब्लैक स्क्रीन कैसे आ सकती है, या तो कैमरा ख़राब हो सकता है या फिर मतलब कुछ ऐसा हो सकता है। लेकिन ये माइंड में नहीं आया कि मतलब फ़ोन का जो बैक कवर लगा हुआ है, हो सकता है वो किसी और, और smartphone का लगा दिया गया हो फ़ोन में, और कैमरे की जगह पे कैमरा का जो होल होता है वो है ही नहीं, तो भैया ब्लैक स्क्रीन ही दिखाई देने वाली है, है ना। तो ये चीज़ बस हमने एक तुक्के के तौर पे उनके कही कि आप अपना बैक कवर निकाल के एक बार फ़ोटो ज़रा भेज के देखो। तो सेम उन्होंने वो किया, तो उसके बाद फ़ोटो अच्छी गई, ऑब्जेक्ट नज़र आने लगा। तो जब उन्होंने चेक किया तो मतलब फ़ोन का मॉडल नंबर अलग है और फ़ोन का आ, मतलब जो कवर बैक कवर लगाया गया है वही अलग है। मतलब जो कैमरा है वो अपोजिट डायरेक्शन में है, मतलब राइट साइड में है, और जो कैमरा के जो होल है कवर में जो दिए गए हैं बैक कवर में, उसके जो होल है वो लेफ्ट साइड में दिए गए हैं। मतलब वाह, मतलब हम लोग ठीक है कैमरा यूज़ नहीं करते, बहुत कम लोग ऐसे हैं जो कैमरा यूज़ करते हैं, लेकिन कम से कम यार कवर तो मतलब ठीक लगा लो, है ना। सिर्फ फिंगरप्रिंट का या चार्जिंग पोर्ट का या बटन्स का डायरेक्शन सही आ जाए, इसका मतलब ऐसा नहीं कि हम कोई भी कवर अपने फ़ोन में बैक कवर में घुसा ले, है ना, ऐसा नहीं है। यहाँ पर आप जो भी बैक कवर लगाते हो, आपको अपने ही मॉडल का बैक कवर लगवाना है। आपका जो फ़ोन है उसी फ़ोन का बैक कवर लगाना है। मार्केट में अवेलेबल होते हैं। अगर आपका फ़ोन एम ट्वेंटी वन, एग्जाम्पल दे रहा हूँ यहाँ पर, अगर आपका फ़ोन एम ट्वेंटी वन है तो मुझे एम ट्वेंटी वन का ही जो है कवर लगाना है। अब एम ट्वेंटी वन में भी दो वेरिएंट है भाई, ट्वेंटी वन का एक मतलब M twenty one twenty twenty one है और M twenty one twenty twenty है, तो दोनों के थोड़ा सा जो है डिफरेंस है कवर्स में। तो अब कवर्स भी आपको उसी तरह के लेने हैं। अगर आपका नोट सेवन प्रो है तो भाई नोट सेवन प्रो का ही कवर लगवाना है, किसी और का कवर। यहाँ पर फ़ोन की जो साइज़ होती है ऑलमोस्ट सेम होती है भाई, छः इंच का फ़ोन है, दस इंच का फ़ोन, मतलब सात इंच का फ़ोन है, कवर की साइज़ सेम है, बटन ऑलमोस्ट सबके राइट साइड में आता है, चार्जिंग पोर्ट ऑलमोस्ट सबका नीचे आता है, स्क्रीन स्पीकर ग्रिल ऑलमोस्ट सबका नीचे आता है, कुछ चीज़ें सेम हो जाती है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कैमरा की जो लोकेशन होती है वो सही नहीं होती। इसके कारण क्या होता है ना, जो आपको कवर लगवा के दे रहा है, आपको ये देखना है कि आपका जो कवर लगाया जा रहा है वो आपके ही फ़ोन का हो, आपके ही फ़ोन के मॉडल नंबर का कवर हो, ये आपको चेक करके लेना है, है ना। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। ये हमारा मोटिव अभी आपको समझ में आ रहा होगा। अब जो अगला सवाल था स्क्रीन गार्ड को लेकर कि भैया स्क्रीन गार्ड लगा तो लेते हैं लोग, लेकिन उसमें होता क्या है कि मतलब स्क्रीन गार्ड ऐसा लगा देते हैं कि उसमें प्रॉक्सिमिटी सेंसर को कवर कर देते हैं। तो जब WhatsApp के वॉइस नोट सुनते हैं ईयरपीस में आवाज़ चली जाती है, टेलीग्राम के वॉइस नोट सुनते हैं ईयरपीस में आवाज़ चली जाती है, फ़ोन कॉल पे बात करते हैं तो स्क्रीन की फ़ोन कान से हटा देने के बाद भी स्क्रीन की लाइट ऑन ही नहीं होती। मतलब अगर आप अपने ग्लास से प्रॉक्सिमिटी सेंसर को ही कवर कर दे रहे हो तो यार कैसे मतलब आपका प्रॉक्सिमिटी सेंसर काम करेगा। ये जो माइनर से इश्यूज आपको आने लगते हैं, आप जो क्वेश्चंस करते हो, तो ये इन सब चीज़ों की वजह से ही होते हैं, है ना। तो आप लोगों को जो आप कवर लगा रहे हो या स्क्रीन गार्ड लगा रहे हो तो वो आपको अपने ही फ़ोन का ही लगाना है, है ना, अपने फ़ोन का लगाना है। और जो लगा रहा है उसको कहना है भैया सब चीज़ें कवर करना, प्रॉक्सिमिटी सेंसर को कवर मत कर देना। ये चीज़ आपको लगाने वाले को याद से बोलनी है, है ना। और जो है ये चीज़ें जो है अगर आप ध्यान रखोगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पर जो लोग 83% लोग हैं जो बैक कवर भी यूज़ करते हैं और जो स्क्रीन गार्ड भी यूज़ कर रहे हैं, मैं भी उनमें से ही हूँ। मैं अपने फ़ोन में बैक कवर भी यूज़ करता हूँ, स्क्रीन गार्ड भी यूज़ करता हूँ। हालांकि मेरे फ़ोन में जो है गोरिल्ला थ्री का प्रोटेक्शन है, फिर भी मैं जो है स्क्रीन गार्ड लगाता हूँ और वो ग्लास वाला ही स्क्रीन गार्ड लगवाता हूँ, है ना। आप लोगों को भी ग्लास वाला स्क्रीन गार्ड ही लगाना चाहिए। और जो फोर परसेंट लोग हैं जो सिर्फ स्क्रीन गार्ड यूज़ करते हैं उसको रिकमेंड, उन लोगों को रिकमेंड करूँगा भैया अगर आपका फ़ोन मतलब आपका फ़ोन आप यूज़ कर रहे हो, कहीं भी टेबल पे रखते हो, कहीं भी रखते हो तो स्क्रैचेस ना पड़े, है ना, ताकि आप जब भी अपने फ़ोन को रीसेल करो तो आपको एक अच्छी खासी प्राइस मिले। इसीलिए आपको फ़ोन को बैक कवर भी यूज़ करना है, स्क्रीन गार्ड भी यूज़ करना है, है ना, स्क्रीन गार्ड भी यूज़ करना है और फ़ोन को मतलब पूरी तरह से जो पूरी तरह से जो है आपको प्रोटेक्ट करके रखना है, ताकि आप जब भी फ़ोन को रीसेल करो तब आपका फ़ोन जो है आपको अच्छी प्राइस जो है रिटर्न में दे, है ना। और जो टेन परसेंट लोग हैं जो सिर्फ बैक कवर यूज़ करते हैं उनको रिकमेंड करूँगा भैया आप, आप जो है स्क्रीन गार्ड यूज़ करें, ग्लास कवर यूज़ करें, है ना। ग्लास कवर यूज़ करोगे मतलब स्क्रीन गार्ड जो आप ग्लास वाला यूज़ करोगे तो आपको जो है फ़ोन अच्छा सा आपका प्रोटेक्ट रहेगा। यहाँ पर स्क्रीन पर जो जो फ़ोन की डिफ़ॉल्ट स्क्रीन है, मतलब जो कंपनी की ओर से आती है, उस पर कोई स्क्रैचेस नहीं होंगे, है। अगर, अगर फ़ोन पे स्क्रैचेस होते तो आप रीसेल नहीं कर सकते फ़ोन को, है ना। तो ये चीज़ें आप स्क्रीन गार्ड तो सभी लोग यूज़ करें। और जो फोर परसेंट लोग हैं उनको तो मतलब अब यहाँ पर क्या ही कहें, आप लोग तो बैक कवर भी यूज़ करो और स्क्रीन गार्ड भी यूज़ करो। बस मोटिव ये था कि आप लोग बैक कवर और स्क्रीन गार्ड जो भी आप लोग लगा रहे हो वो अपने उस पर्टिकुलर smartphone के मॉडल के अकॉर्डिंग ही लगाओ, है ना। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी, ज़रूर वीडियो सबके साथ शेयर करोगे, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करोगे, telegram WhatsApp group about page में आप लोग जाके जुड़ सकते हो। मैं था आपका दोस्त Jitu Raj, मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो ज़रूर सभी के साथ शेयर कर देना, लाइक कर देना। जय हिंद।